नमस्कार बच्चों, हमारे YouTube चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है बच्चों। आज हम किसके बारे में आपको बताएंगे, तो आज हम इंग्लिश ग्रामर के tense के विषय में आज आपको बताएंगे दोस्तों। तो बच्चों यह पूरा देखिएगा वीडियो। इस वीडियो में हम tense के टाइप और tense और उनके टाइप के विषय में चर्चा करेंगे बच्चों। और आज हम प्रेजेंट indefinite tense भी इसी में कंप्लीट करेंगे। तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और यदि पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा बच्चों, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले हम जानते हैं कि tense क्या होता है। Tense, what is tense? तो tense जो होता है दोस्तों, यह आपके टाइम को क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है दोस्तों, कि आप किस टाइम में क्या कर रहे हैं, ठीक है। तो tense आपके टाइप को डिनोट करता है। यह जो tense होता है दोस्तों, वह कितने टाइप के होते हैं? थ्री टाइप्स के होते हैं। कितने टाइप्स? थ्री टाइप्स। पहला क्या होता है? प्रेजेंट tense, दूसरा पास्ट tense, तीसरा फ्यूचर tense. और इन तीनों के दोस्तों फोर फोर टाइप होते हैं। कितने टाइप होते हैं? फोर फोर टाइप। पहले देखिए प्रेजेंट indefinite tense, प्रेजेंट, दूसरा प्रेजेंट कंटिन्यूअस tense, तीसरा प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस tense और चौथा प्रेजेंट परफेक्ट tense, ठीक है। इसी तरह यह भी हो जाएंगे दोस्तों past indefinite tense, past continuous tense, past perfect tense और पास्ट परफेक्ट कंटिन्यूअस tense. इसी तरह फ्यूचर के भी हो जाएंगे future indefinite tense, future continuous tense, future perfect tense और फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस tense. ये आपसे टोटल टेंसों के बारे में पूछता है तो आपके कितने हो जाएंगे दोस्तों? ट्वेल्व हो जाएंगे, ठीक है। तो आई होप आपको इसके टाइप समझ में आ गए होंगे। तो आज हम दोस्तों आपको बताएंगे प्रेजेंट indefinite tense होता क्या है और इसे हिंदी टू इंग्लिश कैसे ट्रांसलेट किया जाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, आगे बढ़ते हैं। तो चलिए दोस्तों हम आज पहले टाइप की ओर देखेंगे। पहला है आपका प्रेजेंट indefinite tense. क्या है? प्रेजेंट indefinite tense है दोस्तों। इसकी पहचान क्या होती है, रिकॉग्नाइज कैसे करेंगे कि यदि किसी हिंदी वाक्य की क्रिया यानी वर्ब यदि किसी हिंदी वाक्य क्रिया के अंत में आपका क्या हो, ता है, ती है, ते है, तो है इत्यादि रहे तो उस वाक्य का अनुवाद प्रेजेंट इंडेफिनिट tense के अनुसार होता है दोस्तों, ठीक। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट tense को जो हम दोस्तों एक और नाम से जानते हैं, जिसका नाम क्या है, सिंपल प्रेजेंट tense. इसे दोस्तों सिंपल प्रेजेंट tense भी कहते हैं, ठीक है। तो चलते हैं दोस्तों हिंदी टू इंग्लिश कैसे ट्रांसलेट करें। आइए सबसे पहले दोस्तों अफर्मेटिव सेंटेंस में देखेंगे कि कैसे किया जाता है। तो चलिए हम जानते हैं कि अफर्मेटिव सेंटेंस में कैसे किया जाए। तो सबसे पहले दोस्तों अफर्मेटिव सेंटेंस बनाते समय, इंग्लिश ट्रांसलेट करते समय हमें बहुत सी बातों का ध्यान देना चाहिए कि सबसे पहले क्या होना चाहिए। तो हम कोई भी सेंटेंस हो दोस्तों, यदि अफर्मेटिव सेंटेंस में सबसे पहले हम आपका सब्जेक्ट लिखते हैं, ठीक है। क्या लिखते हैं? सब्जेक्ट। सब्जेक्ट के बाद हम क्या लिखते हैं? वर्ब लिखते हैं दोस्तों। सब्जेक्ट के बाद वर्ब, और वर्ब में दोस्तों उसके बाद हम क्या करते हैं? ऑब्जेक्ट लिखते हैं, ठीक है। यदि एक पॉइंट याद रखिएगा दोस्तों, यह याद रखिएगा दोस्तों कि यदि आपका जो सब्जेक्ट हो वह आपका सिंगुलर हो तो सिम अफर्मेटिव सेंटेंस में दोस्तों वर्ब में क्या होता है, इसमें यस या ई एस लगाते हैं दोस्तों। यस या ई एस का रूल हमने दोस्तों पिछले वीडियो में बता दिया था, यदि आप लोग नहीं देखे हैं तो वीडियो में जाकर देख ले। हमने क्या बताया दोस्तों कि यदि इफ़ यदि आपका जो सब्जेक्ट हो सिंगुलर हो तो उसमें यस या ई एस लगाते हैं, और यदि आपका जो सब्जेक्ट हो दोस्तों वह क्या हो, प्लूरल हो, तो उसमें यस या ई एस नहीं लगाते हैं, ठीक है। यह पॉइंट याद रखिएगा दोस्तों, वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो आइए कुछ ट्रांसलेशन देखते हैं कि कैसे बना है दोस्तों। तो चलिए दोस्तों पहले ट्रांसलेशन की तरफ देखते हैं। पहला ट्रांसलेशन क्या है कि राधा सुबह नाश्ता करती है। क्या है? जो राधा है वह सुबह नाश्ता करती है। तो इसमें देखिए सब्जेक्ट क्या है, सब्जेक्ट कैसे पता करेंगे?
कौन नाश्ता करती है? तो कौन से प्रश्न करने पर जो उत्तर आता है वही आपका क्या कहलाता है? सब्जेक्ट कहलाता है। तो राधा तो सबसे पहले सब्जेक्ट लिखेंगे तो फिर राधा नाश्ता करना का होता है दोस्तों टेक ब्रेकफास्ट, तो फिर वह आएगा तो टेक ब्रेकफास्ट सुबह में तो in the morning, Radha take breakfast in the morning, ठीक है। और देखिए, मैं स्कूल के लिए रोज़ नौ बजे तैयार रहता हूँ। तो स्ट्रक्चर आपको याद रखना चाहिए प्यारे बच्चों। सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर वर्ब। यदि आपका सब्जेक्ट क्या हो, देखिए आप पॉइंट देखिएगा कि राधा आपका सिंगुलर था तो यहाँ पे ई एस लगा है, ठीक। यदि आप देखिए दूसरा है कि मैं स्कूल के लिए रोज़ नौ बजे तैयार होता हूँ। अब देखिए जो आपका सब्जेक्ट क्या है, प्लूरल है, तो इसमें यस वर्ब में क्या यस या ई एस नहीं लगेगा, ठीक है। तो देखिए क्या है कि मैं स्कूल के लिए रो रोज़ नौ बजे तैयार होता हूँ, तो आई आई आपका प्लूरल है, तो get ready for school every day at nine o'clock, ठीक। आगे देखिए और क्या है, मैं दस बजे स्कूल पहुंचता हूँ, तो आई फिर वह reach school at ten o'clock, ठीक है। तो ऐसे ही दोस्तों हम अफर्मेटिव सेंटेंस का ट्रांसलेशन करेंगे। अब चलिए आगे देखते हैं निगेटिव सेंटेंस में। निगेटिव सेंटेंस का मतलब होता है दोस्तों इसमें नहीं, नॉट यह सब, मतलब किसी काम को मना कर देना। तो इसके लिए हम क्या करेंगे दोस्तों, इसके लिए आपका हेल्पिंग वर्ब यूज होगा। इसमें आपका हेल्पिंग वर्ब क्या होगा दोस्तों, डू और डज का यूज होगा, ठीक है। अब डू किसके लिए यूज होगा, यदि आपका सब्जेक्ट क्या हो, प्लूरल हो, सब्जेक्ट क्या हो, प्लूरल हो, तो किसका यूज होगा, डू का होगा। और यदि आपका सब्जेक्ट क्या हो, सिंगुलर हो, तो किसका यूज होगा, डज का यूज होगा दोस्तों, ठीक। तो इसका स्ट्रक्चर क्या है, इसको कैसे बनाएंगे, तो सबसे पहले हम सब्जेक्ट लिखेंगे, सब्जेक्ट के बाद डू या डज लिखेंगे, डू या डज के बाद हम नॉट लिखेंगे, नॉट के बाद हम क्या लिखेंगे, वर्ब लिखेंगे, और वर्ब के बाद हम अदर वर्ड लिखेंगे दोस्तों, ठीक है। तो यह स्ट्रक्चर याद रखिए दोस्तों, इस स्ट्रक्चर की सहायता से आप ट्रांसलेशन कर सकते हैं। सबसे पहले सब्जेक्ट, फिर डू या डज, फिर नॉट, फिर उसके बाद वर्ब, फिर अदर वर्ड, ठीक है। तो इसके ट्रांसलेशन देखते हैं क्या दिया गया है।
देखिए दोस्तों क्या है, वह बोलने से पहले नहीं सोचती, इसमें नहीं आया है दोस्तों, तो वह क्या है आपका सिंगुलर है, तो इसमें अब इसमें कौन सा यूज होगा, क्या होगा दोस्तों, डज यूज होगा, ठीक। तो सबसे पहले सब्जेक्ट आएगा तो सी हो जाएगा, सब्जेक्ट सिंगुलर है तो डज, सी डज, उसके बाद नॉट, सोचना का थिंक बिफोर स्पीकिंग, तो she does not think before speaking. वह लड़का यहाँ नहीं आता है, तो क्या हो जाएगा, that boy does not come here, ठीक। आप आम नहीं खाते हैं, जो आप, आप है दोस्तों, यू, यू आपका क्या है, प्लूरल है, तो इसमें डू का यूज होगा, तो क्या हो जाएगा, you do not bring mango, आप आम नहीं लाते हैं, सॉरी आप आम नहीं लाते हैं तो you do not bring mango, ठीक है। उसके बाद देखिए क्या है, संदीप नहीं पढ़ता है तो संदीप डज not read, उसी के अनुसार होगा दोस्तों, स्ट्रक्चर के अनुसार। विकास नहीं, नदी में नहीं नहाता है तो Vikas does not bath in the river. तो इसी तरह दोस्तों हम निगेटिव सेंटेंस जितने भी आएंगे स्ट्रक्चर की सहायता से सभी को हिंदी से इंग्लिश में ट्रांसलेट करेंगे। तो अब आइए इंट्रोगेटिव देखते हैं। अब देखिए दोस्तों इंट्रोगेटिव सेंटेंस, इसमें आपके दो टाइप होते हैं दोस्तों। एक होता है एस नो टाइप, एक क्या होता है एस नो टाइप होता है, और दूसरा क्या होता है आपका, दूसरा होता है W H word type, W H word type होता है। तो अब हम जानेंगे कि एस नो टाइप क्या होता है। सबसे पहले एस नो टाइप का मतलब होता है कि जैसे आपका कोई प्रश्न कर दे कि क्या वह सोता है, क्या वह सोता है, तो आप इसका यस या नो में जवाब दे सकते हैं दोस्तों। तो इस सेंटेंस को कैसे बनाएंगे, तो सबसे पहले ऐसे सेंटेंस है तो सबसे पहले हम हेल्पिंग वर्ब लिखते हैं, डू या डज का यूज करेंगे, सब्जेक्ट जैसा होगा। उसके बाद हम क्या लिखेंगे, सब्जेक्ट लिखेंगे। सब्जेक्ट के बाद हम वर्ब लिखेंगे, वर्ब के बाद हम अदर वर्ड लिखेंगे दोस्तों। तो जैसे क्या वह सोता है, तो देखिए क्या वह, तो सब्जेक्ट के अनुसार होगा तो सब्जेक्ट आपका सिंगुलर है, तो सिंगुलर है तो क्या होगा, डज हो जाएगा, ठीक। तो ये हो जाएगा डज, इसके बाद सब्जेक्ट ही, अब सोता है वर्ब हो जाएगा तो स्लीप। और इसमें लास्ट में दोस्तों क्वेश्चन वर्ड लगाना बहुत ज़रूरी है, ठीक। तो क्या वह सोता है, does he sleep, question word लगा देंगे।
इसकी और ट्रांसलेशन देखते हैं दोस्तों। देखिए, क्या क्या मैं क्रिकेट खेलना पसंद करता हूँ? तो देखिए, मैं आपका प्लूरल है तो डू सबसे पहले डू या डज तो डू फिर उसके बाद सब्जेक्ट उसके बाद वर्ब और फिर अदर वर्ड। तो do I पसंद करना का लाइक टू प्ले क्रिकेट तो do I like play cricket ठीक। क्या राधा प्रतिदिन पुस्तकालय जा, जाया करती है? तो does Radha go to the library every day ठीक। और देखिए दोस्तों, और क्या क्या है? क्या सीता इस बाजार में खरीदारी के लिए आती है? तो does Sita come in this market for shopping. क्या आप फिल्म देखना पसंद करते हैं? तो do you like to watch movie ठीक। इसी तरह दोस्तों एक और देखिए, क्या वह हमेशा उस बाजार से खरीदारी करती है? तो does she always shop from that market. तो इसी तरह दोस्तों हम एस नो टाइप कवर कर लेंगे। तो I hope आपको समझ में आया होगा। अगला देखते हैं डब्ल्यू एच वर्ड टाइप। यदि दोस्तों एस नो टाइप में आपका यदि नॉट उसमें आ जाए तो कैसे लिखेंगे? सबसे पहले डू या डज, फिर सब्जेक्ट, उसके बाद नॉट, फिर वर्ब, फिर अदर वर्ड, फिर क्वेश्चन वर्ड, ठीक। जैसे क्या बच्चे कक्षा में शोर नहीं मचाता है? तो क्या देखिए, तो इसमें नहीं आया कि नॉट आया, नहीं आया कि नहीं, तो यह हो जाएगा दोस्तों डू हो जाएगा। यहाँ पे क्या रहेगा दोस्तों डू, ठीक। फिर उसके बाद सब्जेक्ट लिखेंगे तो do the children, do यहाँ पे डू रहेगा दोस्तों, तो do the children, तो उसके बाद नॉट, फिर make a noise in the class, तो do the children not make a noise in the class, ठीक। देखिए एक और देखिए दोस्तों, क्या वह मरीज को रक्तदान नहीं करता है? तो इसमें भी आया है, तो यह क्या हो जाएगा दोस्तों कि डज सब्जेक्ट क्यों सिंगुलर है, तो does he not donate blood to patient, ठीक है। तो इस स्ट्रक्चर के अनुसार दोस्तों हम बना देंगे, ठीक है दोस्तों। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम दूसरा टाइप देखेंगे। दूसरा टाइप आपका क्या है, डब्ल्यू एच वर्ड टाइप। तो इसमें क्या क्या आती हैं दोस्तों, सबसे पहले हम जानेंगे। जैसे आपका वाट, वाट मीन्स होता है क्या, हु, हु मीन्स होता है कौन, किसने या किन्होंने, ठीक। उसके बाद देखिए क्या है, उसके बाद है आपका ह्यूम, ह्यूम मीन्स होता है किसे, किसको, किस, किनसे।
हुज, हुज मीन्स होता है दोस्तों किसका, किसकी, किसके, किनका। विच, विच मीन्स होता है कौन से, किस। वाई मीन्स होता है दोस्तों क्यों, किस लिए, ठीक। यह सब आपके डब्ल्यू एच फैमिली है, ठीक है। तो वाई हो गया, वेयर मीन्स होता है कहाँ, how much कितना, कितनी, यदि आपका वर्ब क्या सिंगुलर हो। How many कितना, कितनी, क्या हो, प्लूरल हो, ठीक। वेयर मीन्स क्या होता है दोस्तों, कहाँ या किधर। When means क्या होता है, कब, किस समय। How means क्या होता है, कैसे, कैसा, कैसी। How long means क्या होता है, कब तक। तो यह आपके दोस्तों डब्ल्यू एच वर्ड है। यदि यह सब आते हैं तो इसको कैसे बनाएंगे, तो इसके बारे में हम चलिए आगे देखते हैं। जब भी ऐसा वर्ड आए दोस्तों तो सबसे पहले हम डब्ल्यू एच वर्ड लिखेंगे जो दिया रहेगा आपको अभी हमने बताया। फिर उसके बाद डू या डज लिखेंगे सब्जेक्ट के अनुसार, फिर सब्जेक्ट लिखेंगे, फिर वर्ब, फिर अदर वर्ड लिखेंगे, ठीक है। तो चलिए एग्जाम्पल देखते हैं क्या है। तो जैसे आपका आप किस क्लास में पढ़ते हैं, तो इसको हम बना सकते हैं दोस्तों कि सबसे पहले देखिए आपका किस आया है, तो आपका क्या है, डब्ल्यू एच वर्ड है। तो किसका क्या होता है, विच, क्या होगा, विच होगा, ठीक। उसके बाद हम क्या लिखते हैं, सब्जेक्ट लिखेंगे, नहीं डू या डज लिखेंगे, ठीक। तो क्या हो जाएगा, which do, उसके बाद सब्जेक्ट लिखेंगे तो you, which do you, फिर उसके बाद वर्ब लिखेंगे तो वर्ब क्या है, पढ़ना, तो क्या हो जाएगा, do you read, do, अरे क्या हो जाएगा दोस्तों, which, which do you read, which do you read in the class, which do you read in the class हो जाएगा, ठीक। अगला देखिए क्या है कि तुम किन्हें पसंद करते हो, तो you do you like, ठीक। जैसे हमने बनाया दोस्तों, सबसे पहले आपका डब्ल्यू एच वर्ड, ठीक। उसके बाद देखिए क्या है कि तुम क्या करना चाहते हो। देखिए डब्ल्यू एच वर्ड सबसे पहले तो what do you want to do, ठीक है। तो आगे देखिए दोस्तों, अब डब्ल्यू एच वर्ड में भी दोस्तों यदि नॉट आ जाए, नहीं आ जाए तो कैसे लिखेंगे। सबसे पहले इसमें डब्ल्यू एच वर्ड लिखेंगे, फिर डू या डज लिखेंगे सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, फिर सब्जेक्ट, फिर नॉट, फिर वर्ब, फिर अदर वर्ड, फिर क्वेश्चन वर्ड, ठीक है। देखिए एक से एग्जाम्पल, आपका भाई प्रतिदिन स्कूल क्यों नहीं आता है? यहाँ पर देखिए डब्ल्यू एच वर्ड भी है और निगेटिव वर्ड भी है। तो सबसे पहले हम डब्ल्यू एच वर्ड तो why does not your brother go to school every day, ठीक। उसके बाद देखिए क्या है कि उसकी गाय दूध क्यों नहीं देती है? Why does not his cow give milk, ठीक है दोस्तों। तो अब दोस्तों यह आपका जो प्रेजेंट indefinite tense है यह आपका कंप्लीट होता है दोस्तों, ठीक है। तो I hope आपको यह वीडियो पसंद आया होगा, तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को दोस्तों सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों में शेयर करना न भूलें दोस्तों, और नोट्स ज़रूर बनाइएगा दोस्तों, ठीक है। Thank you.